अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ Banana Chocolate chip muffin की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। आप ये बना के अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दें, ये बहुत मज़े के बनते हैं। सबसे पहले ये मैंने कप केक लाइनर लगा लिए हैं और ओवन को मैंने प्री हीट कर लिया वन एटी पे। अगर आपने पतीले में करना है तो पतीले को भी आप चूल्हे पे रख के उसको भी प्री हीट कर लें। सबसे पहले मैदा छान रही हूँ। ये एक कप मैंने मैदा लिया है, पहले भी मैंने छान के रखा होता है। अब इसके अंदर कोको पाउडर मैंने डाला है वन फोर्थ कप। अब एक पिंच इसके अंदर नमक डाला है। इसके अंदर बेकिंग पाउडर एक टीस्पून और वन फोर्थ टीस्पून जाएगा और ये सारी चीज़ों को डाल के इस तरह छान लेना है। ये जब भी आप बेकिंग करने लगे ये ज़रूर इस तरह वो सारी चीज़ों को छान लिया करें। इस तरह केक सॉफ्ट बनता है या कप केक्स वगैरह। ये चम्मच से इस तरह दबा के ये कोको पाउडर वो जो गुठलियाँ वगैरह हैं ये निकाल लेना है। ये इस तरीके से वो सॉफ्ट बनता है। अब मैंने ये छान लिया है। अब इसके अंदर दो केले जाएंगे और दो ही अंडे। शुगर इसके अंदर जाएगी three fourth cup, one fourth cup इसके अंदर कुकिंग ऑयल और ये चॉकलेट चिप मैंने दोनों लिए हैं, वाइट और दूसरे चॉकलेट वाले। अब दूध इसके अंदर वन फोर्थ कप जाएगा। ये मैं जग में ब्लेंड कर रही हूँ। ये सारी चीज़ें जग में डाल के इनको ब्लेंड कर लेना है और मैदा वगैरह छान लिया है। ये बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी इस तरह बन जाते हैं, या फिर आप हैंड विस्क से कर लें। उस तरह फिर आप चीनी पीस के लें, हैंड विस्क से भी आसानी से हो जाता है, या फिर इस तरह जग में डाल के आप ब्लेंड करें और वो उसके अंदर मिक्स करें और बेक करें। वनीला सेंस इसके अंदर वन फोर्थ टीस्पून मैंने ऐड किया है और सारी चीज़ों को डाल के ब्लेंड कर लिया है। अंडे, शुगर, केला, वो वनीला सेंस, चीनी। अब ये मैदे वाले के अंदर मैं इस तरह वो मिक्सचर सारा डाल के इसको अच्छी तरह वो कर रही हूँ। इसको ओवर बीट नहीं करना होता। जब भी आप इस तरह करें तो मैं जब इसके अंदर मैदा, बेकिंग पाउडर ऐड कर देते हैं, अगर उसको ओवर बीट करें तो वो इस तरह भी सख्त हो जाता है केक। ये स्पैचुले से सारा इस तरह जग को साफ़ कर लेना है। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। ये दूध भी मैंने इसके अंदर ही ऐड कर दिया है और चॉकलेट चिप मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी और वाइट वाले ऊपर लगाऊंगी। ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं, अच्छे लगते हैं। अगर आपने नहीं डालने तो ये चाक चॉकलेट चिप वगैरह आप स्किप कर दें, बाकी वो बनाना और कोको पाउडर वगैरह डाल के बनाएं। ये इसके अंदर एक टीस्पून मैंने वाइट विनीगर डाला है, इससे ये ज़रा सॉफ्ट बनेंगे। या फिर आप इसका बटर मिल्क बना लें, दूध के अंदर ये वाइट विनीगर ऐड कर लें।
अब कोई सा भी एक चम्मच लें और एक ही जितना बैटर ये सब के अंदर डाल के ये बारह मफ़िन्स बनेंगे जितना मैंने बैटर बनाया है। और मैं ओवन में बेक कर रही हूँ। ये ओवन में फ़िफ़्टीन से ट्वेंटी मिनट में बेक हो जाएंगे। या अगर आपने पतीले में करना है तो पतीले में भी वो जल्दी हो जाते हैं, पतीले में भी आसानी से। आप इसके अंदर टूथपिक डाल के देख लिया करें, अगर वो साफ़ निकल आए तो ठीक है, अगर बैटर लग जाए तो थोड़ी देर और बेक कर लिया करें। ये टिश्यू से ऊपर से साफ़ कर लेना है। अब इसके ऊपर चॉकलेट चिप डाल रही हूँ, ये सारे ऊपर डाल के फिर इसको बेक करना है। ये आप बना के ज़रूर इस तरह ट्राई करें। ये ओवन में मैं रख रही हूँ, ओवन में ये ट्वेंटी मिनट में बेक हुए हैं। अब इन्हें मैं कूलिंग रैक पे रखती हूँ और आगे मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। ये बहुत मज़े के बनते हैं। ये जो बनाना भी साथ और चॉकलेट चिप भी इसके अंदर ऐड हुए हैं, ये बहुत सॉफ्ट और मज़े के बनते हैं। ये आप बना के इस तरह रख लिया करें। ये बाहर भी अगर पड़े रहें किसी एयर टाइट डब्बे में तो ये ख़राब नहीं होंगे। ये आप इसको एक हफ़्ते तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। मैं आपको ये कट करके दिखाती हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट और मज़े के बनते हैं। आप इसको बना के ज़रूर इस तरह ट्राई करें। ये चॉक चॉकलेट चिप इसके अंदर वो जो मेल्ट हुए हैं, चॉकलेटी फ्लेवर, आप इसको बनाएं, ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।